अगर आपको भी pixellab में फ़ॉन्ट सेलेक्ट करने में दिक्कत हो रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि वीडियो में मैं फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पे कोई फ़ॉन्ट दिख ही नहीं रहा है और यहाँ ऐड के ऑप्शन पे जाने के बाद से भी आपको कोई फ़ॉन्ट नहीं दिख रहा है। तो आज इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाना कितना आसान है ये आपको पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको pixellab को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद से आपको टेलीग्राम ऐप में आना है। टेलीग्राम का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो वहाँ पे हमने pixellab का एक एपीके डाल रखा है जिसको आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। जी जी तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि एंड तक आपकी प्रॉब्लम को बिल्कुल सॉल्व कर दिया जाएगा। आप देख सकते हैं कि pixellab इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें इस pixellab को ओपन करना है। ओपन करने के बाद से ये ऐप आपसे कुछ परमिशंस मांगेंगे जिसको आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद से तो अभी आपको फॉन्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फॉन्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको फॉन्ट पर क्लिक करना है। फॉन्ट पर क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे कुछ फॉन्ट्स दिखाई दे रहे होंगे, बट उस पर नहीं, हमें माई फॉन्ट पर क्लिक करना है। तभी आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी फॉन्ट शो नहीं हो रहा है। तो अभी आप यहाँ से फॉन्ट ऐड कर सकते हो। तो मैंने पहले से बहुत सारे फॉन्ट डाउनलोड करके रखे हुए थे। तो अभी आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट दिख रहे होंगे। आपको इनमें से कोई सा भी एक सेलेक्ट कर लेना है। अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितने भी फॉन्ट हैं अब सारे शो हो रहे हैं। तो अभी आपको ऐड डिक्शनरी पर क्लिक करना है। मैंने जितने भी फॉन्ट डाउनलोड किए थे वो सारे फॉन्ट अब pixellab में ऐड हो जाते हैं। तो इस तरीके से गाइज आप अपने pixellab में फॉन्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।